देखो बच्चों, अब हम करेंगे क्वेश्चन नंबर टू। क्या है यहाँ पे तुम्हारे पास ये पैरेललोग्राम्स गिवन है, एक्स वाई जेड की वैल्यूज़ निकालनी है, ठीक है। तो देखो ये जो पैरेललोग्राम है ए बी सी डी, ठीक, हमको इसकी प्रॉपर्टी पता है। क्या पता है? एंगल बी और एंगल सी का जो सम होगा वो कितना होगा? 180 डिग्रीज होगा। क्यों होगा ऐसे? इसका रीज़न है एडजेसेंट एंगल्स आर सप्लीमेंट्री, ठीक है, क्योंकि जो एडजेसेंट एंगल्स होते हैं पैरेललोग्राम में उनका सम 180 डिग्रीज होता है। तो दो हमारे पास बी कितना है? 100 डिग्रीज, सी कितना है? एंगल एक्स है कि नहीं, ये 180 डिग्रीज के बराबर है, तो एक्स हो जाएगा 180 माइनस 180 डिग्रीज। एक्स की वैल्यू आ गई तुम्हारे पास 80 डिग्रीज, ठीक है, सही। अब आ जाओ तुम अपने वाई पर। अब देखो ऑपोजिट एंगल्स आर इक्वल, तो मैं कह सकती हूँ angle y is equal to 100 degrees. क्यों? क्योंकि opposite angles in a parallelogram are equal, ठीक है। अब देखो तुम्हारे पास x था तो तुम z भी बता सकते हो। Angle x is equal to angle z, कितना हो जाएगा ये 80 डिग्रीज। क्यों? Again opposite angles are equal, ठीक है। इजी लग रहा है, आसान लग रहा है। अब आ जाओ तुम इसके बी पार्ट पर। अब देखो यहाँ पर क्या गिवन है तुम्हारे पास, ये एक फिगर गिवन है। देखो ये 50 है, ये वाई एक्स जेड है, है ना। तो मैं कह सकती हूँ 50 plus x, 50 degrees plus x, ये कितना हो जाएगा तुम्हारा 180 डिग्रीज। क्यों? क्योंकि एडजेसेंट एंगल्स आर सप्लीमेंट्री, ठीक है। जो किनारे वाले जो होते हैं ऐसे, वो एंगल्स जो है सप्लीमेंट्री होते हैं। तो यहाँ से एक्स की वैल्यू आ गई 180 माइनस 50, 130 डिग्रीज, ठीक है। अब देखो x आ गया 130 तो y भी हो जाएगा 130। क्यों होगा बताओ? Angle x is equal to y 130 होगा क्योंकि ऑपोजिट एंगल्स आर इक्वल। देखो ये बच्चों एंगल्स का साइन होता है, तुम लोग पूरा लिख देना, ठीक है। X भी आ गया, y भी आ गया, अब z बचा है। तो देखो ये दोनों लाइंस जो हैं पैरेलल है, ये ट्रांसवर्सल जा रही है, है ना। तो एंगल x और एंगल z आपस में क्या हुआ है? Angle x is equal to angle z। क्यों, क्या है, कौन से एंगल है? कोरस्पॉन्डिंग एंगल्स, ठीक है। तो ये हो जाएंगे 130 degrees. Why? Because they are corresponding angles. आगे समझ में? अब आ जाओ तुम इसके थर्ड पार्ट पर।
ये देखो फिगर तुम्हारे पास यहाँ पे गिवन है, ठीक है। ये चैप्टर काफ़ी इजी है, इसे आराम से करना पड़ेगा बस, ठीक है। चलो दिस इज 90 डिग्रीज, इसका सिंबल का मतलब है 90 डिग्रीज है। यहाँ पे तुम्हारे पास एंगल एक्स, ठीक है, दिस इज वाई, ठीक, दिस इज जेड, सही, और ये तुम्हारे पास है 30 डिग्रीज, सही है। तो देखो बच्चों, यहाँ पर हम क्या कह सकते हैं, देखो ये एक पैरेलल लाइन है, ठीक है, ये वाली लाइन और ये दोनों लाइनें आपस में पैरेलल हैं, ठीक है। A B is parallel to D C, A B C D के पैरेलल है, दोनों पैरेलल है। तो देखो ऐसे करके देखो, ये कौन सा एंगल बन रहा है, ऐसे एक जेड के फॉर्म में एंगल बन रहा है। जब भी जेड के फॉर्म में एंगल बनते हैं वो क्या होते हैं, alternate angles and they are equal, ठीक है। अच्छा रुको, ये एक्स कितना हो जाएगा तुम्हारा, ये 90 है, ठीक है, तो ये भी तुम्हारा 90 हो जाएगा, एक्स तुम्हारा 90 आ गया यहाँ पर, ठीक है, क्लियर है। अब तुम्हारे पास देखो ये 90 है, जेड पे भी बाद में आएंगे, ये 90 है, ये 30 है, वाई निकालना है तुम्हें, ठीक है। तो देखो एंगल सम प्रॉपर्टी क्या होती है, इन ट्रायंगल, इसको ओ ले लो, इन ट्रायंगल डी ओ सी, मैं इस ट्रायंगल की बात कर रही हूँ, 90 degrees plus 30 degrees plus angle Y कितना होगा, 180, ठीक है। तो एंगल वाई कितना आ जाएगा, 180 माइनस 120 हो जाएगा 60 डिग्रीज। तो यहाँ से तुम्हारे पास एंगल वाई कितना आ गया, 60 डिग्रीज, ठीक है। तो मैं इसको 60 लिख दूँ, सही। अब देखो, अब हम यही देखेंगे कि A B is parallel to C D, A B C D के पैरेलल है, ये ऑल्टरनेट एंगल्स बन रहे हैं, that means angle Z is equal to angle Y, कितना हो जाएगा ये 60 डिग्रीज। क्यों? Because they are alternate angles, ठीक है, ऑल्टरनेट एंगल्स हैं हमारे पास। देखो कौन आ तो गए, एक्स आ गया, वाई आ गया, जेड आ गए, हमारे पास अब सारे एंगल्स आ गए, ठीक है, क्लियर है। अब आ जाओ तुम इसके फोर्थ पार्ट पे, क्या कह सकते हैं, दिस इज 80 डिग्रीज। देखो ये 80 है और एक्स है ये, है ना, तो मैं कह सकती हूँ पैरेललोग्राम में जो एडजेसेंट एंगल्स होते हैं उनका सम कितना होता है, 180 डिग्रीज, क्योंकि दे आर सप्लीमेंट्री एंगल्स। तो यहाँ से एंगल एक्स कितना आ जाएगा, 180 माइनस 80 हो जाएगा 100 डिग्रीज। ये तुम्हारे पास आ गया 100 डिग्रीज, ठीक है। एंगल वाई और 80 डिग्रीज इक्वल होंगे, क्यों? क्योंकि they are opposite angles in a parallelogram. Y भी आ गया तुम्हारे पास।
Z और देखो ये दोनों आपस में पैरेलल लाइन्स हैं, एक ट्रांसवर्सल जा रही है, ये Z है, है ना। तो Z और 80 क्या है, एंगल Z और 80 कोरस्पॉन्डिंग एंगल्स हैं। ये वाला एंगल B है कि नहीं, एंगल B और एंगल Z क्या है, कोरस्पॉन्डिंग एंगल है, तो ये भी 80 डिग्रीज हो जाएगा। तो यहाँ से तो आपका Z भी आ गया, ठीक है। अब आ जाओ तुम इसके फिफ्थ पार्ट पे। देखो बच्चों शुरू में देखोगे तो समझ में नहीं आएगा कि क्या करना है, है ना, लेकिन आसानी से सोचो कि कोई एंगल कुछ बन रहा है, कुछ समझ में आ रहा है ना। चलो अब है तुम्हारे पास इस टाइप का एक फिगर, दिस इज वाई, ये एक डायगोनल जा रहा है यहाँ से, दिस इज 40 डिग्रीज, ठीक है। ये है तुम्हारे पास एक्स, दिस इज जेड, ठीक है, और ये है तुम्हारा 112 डिग्रीज। तो देखो सबसे पहले तो हम ये देख लेते हैं इस पैरेललोग्राम में y इसके इक्वल होगा, इसको तुम a मानो, इसको b, इसको c, इसको d मानो। एंगल D और एंगल B इक्वल होंगे क्योंकि ऑपोजिट एंगल्स है ना पैरेललोग्राम। तो मैं angle y is equal to angle B 112 degrees, क्यों, opposite angles of a parallelogram, ठीक। अब देखो तुम angle A plus angle B का जो सम होगा वो 180 होगा, होगा नहीं होगा, इस पूरे एंगल का सम और इसका एंगल्स है ना 180 होगा। क्यों क्यों क्यों? क्योंकि adjacent angles of a parallelogram are supplementary. तो यहाँ से ए कितना है 40 प्लस जेड है ना, बी कितना है 112, तो एंगल जेड हो जाएगा 180 माइनस ये कितना हो जाएगा 152 है ना। इसको सब्ट्रैक्ट करो, यहाँ से आ जाएगा 28 डिग्रीज। तो तुम्हारे पास z आ गया 28 डिग्रीज, ठीक। अब देखो अब ये वाला एंगल कैसे निकालोगे, तो देखो ये और ये पैरेलल लाइंस हैं, ये ट्रांसवर्सल जा रहा है, ये देखो z एंगल बन रहा है। जब भी इस तरीके का एंगल बनता है z के फॉर्म में, ये एंगल्स क्या होते हैं, ऑल्टरनेट एंगल्स होते हैं, है ना। तो मैं कह सकती हूँ x is equal to angle z is equal to 28 degrees, क्योंकि they are forming alternate angles, ठीक है। अब आ जाओ क्वेश्चन नंबर 3 पर।